नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel the Sastra Voice पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार का दिन भगवान हनुमान को समर्पित है। इस दिन हनुमान जी की पूजा करने से विशेष लाभ मिलता है। हनुमान जी की पूजा करने से मनुष्य को सभी संकटों से मुक्ति मिलती है। हालांकि ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जिन्हें भूलकर भी नहीं करने चाहिए। दरअसल मंगलवार के दिन कुछ चीजों की खरीदारी करने को अशुभ माना गया है। अगर जो आप इस दिन ये चीजें खरीदते हैं तो आप पर हो सकता है कर्ज। आइए जानते हैं मंगलवार के दिन किन चीजों की खरीदारी नहीं करना चाहिए। सरसों का तेल। मंगलवार के दिन सरसों का तेल न खरीदें, ऐसा करने से भी धन हानि होती है। इस दिन किसी को दान में भी सरसों का तेल नहीं देना चाहिए। इस दिन चमेली का तेल खरीदना शुभ होता है और हनुमान जी को अर्पित किया जाता है। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। मंगलवार के दिन किए गए ये उपाय आपको धन धान्य से भर सकते हैं। इसलिए इस दिन कुछ भी सामान खरीदते समय उपर्युक्त बातों का ध्यान रखना जरूरी है। न खरीदें काले रंग के कपड़े। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार के दिन काले रंग के कपड़े नहीं खरीदने चाहिए। साथ ही इस दिन काले रंग के कपड़े पहनने भी नहीं चाहिए। इस दिन लाल या नारंगी रंग के कपड़े पहनना शुभ माना जाता है। कहते हैं इस दिन लाल को नारंगी रंग के कपड़े पहनने से मंगल दोष कम होता है। इस दिन लोहे की खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए, लोहा खरीदना अशुभ माना गया है। कांच का सामान। इस दिन कांच के बर्तन या कांच से बना सामान नहीं खरीदना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन कांच का कोई भी सामान खरीदने से धन की हानि हो सकती है। साथ ही किसी को कांच का सामान भी गिफ्ट नहीं देना चाहिए, इससे व्यर्थ का धन खर्च होने लगता है। भूमि की खरीदारी न करें। ज्योतिष शास्त्र में मंगलवार का दिन भूमि नहीं खरीदनी चाहिए, न ही इस दिन भूमि पूजन करना चाहिए। इस दिन भूमि पूजन करने से घर में दरिद्रता और बीमारियां आती है। ऐसा करने से घर का मुखिया या कोई और सदस्य बीमार हो सकते हैं। मांस मदिरा न खरीदें। इस दिन मांस मदिरा का सेवन करना वर्जित माना जाता है। इस दिन मांस मदिरा का सेवन करना या खरीदना अच्छा नहीं माना जाता है।
इससे धन हानि होता है। इसके अलावा लहसुन और प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए। श्रृंगार का सामान। मंगलवार को श्रृंगार का सामान खरीदना अशुभ माना जाता है। दरअसल इस दिन मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाया जाता है, इसलिए इस दिन सिंदूर या कोई श्रृंगार का सामान नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से धन अधिक खर्च होने लगता है। नोट: यह तमाम जानकारी जनरुचि को ध्यान में रखकर दी जा रहा है। ज्योतिष और धर्म के उपाय और सलाहों को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं। कंटेंट का उद्देश्य मात्र आपको बेहतर सलाह देना है। इस संदर्भ में हम किसी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं। लोहा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार के दिन भूलकर भी लोहा नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा करने पर आपको आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। कांच। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि मंगलवार के दिन कांच या कांच से बनी हुई चीजें की भी शॉपिंग नहीं करनी चाहिए। न ही किसी को कांच का सामना उपहार में देना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से आपको धन हानि हो सकती है। नया घर। नया घर खरीदने के लिए मंगलवार का दिन शुभ नहीं माना गया, क्योंकि मंगलवार को भूमिपुत्र मंगलदेव की पूजा की जाती है, इसलिए इस दिन खुदाई नहीं करनी चाहिए। ऐसे में मंगलवार के दिन नया घर खरीदने या भूमि पूजन जैसे कार्यों से बचना ही बेहतर है। इसकी वजह से घर में नकारात्मकता आ सकती है। काले कपड़े। मंगलवार के दिन नारंगी और लाल रंग के कपड़े पहनना शुभ माना गया है। कहते हैं कि इन रंगों को पहनने से मंगल दोष दूर होता है, जबकि मंगलवार के लिए काले रंग के कपड़े खरीदना अशुभ होता है। श्रृंगार का सामान। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार के दिन श्रृंगार से जुड़ी वस्तुएं खरीदना भी अशुभ माना गया है। कहते हैं कि ऐसा करने से वैवाहिक जीवन में समस्याएं आती हैं। यूं कहा जा सकता है कि मंगलवार के दिन किए गए कुछ काम आपको परेशानी में डाल सकते हैं। खासतौर पर इस दिन कुछ चीज़ें खरीदना बेहद अशुभ माना जाता है और ऐसा करने से धन की हानि होती है। आइए नई दिल्ली के जाने माने पंडित, एस्ट्रोलॉजी, कर्मकांड, पितृदोष और वास्तु विशेषज्ञ प्रशांत मिश्रा जी से जाने कि मंगलवार के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए जिससे धन हानि से बचा जा सके। नया घर या भूमि पूजन। पंडित प्रशांत मिश्रा जी बताते हैं कि भूलकर भी मंगलवार के दिन नया घर, नए घर में जाने से पहले देखें शनि की दृष्टि नहीं खरीदना चाहिए। मंगलवार के दिन नया घर खरीदने या भूमि पूजन करने से धन की हानि होती है और बीमारियां भी आती हैं। ऐसा करना घर के मुखिया के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है।
मंगल को भूमि पुत्र माना जाता है, इसलिए इस दिन भूमि की खुदाई करने से घर में शांति आती है। काले वस्त्र और लोहा। मंगलवार के दिन काले कपड़े खरीदने से बचें और इस रंग के कपड़े न पहनें। ऐसा माना जाता है कि मंगलवार के दिन लाल या नारंगी रंग के वस्त्र पहनने चाहिए, इससे मंगल दोष का प्रभाव कम होता है। इस दिन लोहे का सामान खरीदने से भी बचें। ऐसा करना अशुभ माना जाता है और इस दिन लोहे का सामान खरीदने से आर्थिक तंगी हो सकती है। कांच का सामान। मंगलवार को कभी भी कांच का सामान नहीं खरीदना चाहिए, ऐसा करने से भी धन हानि होती है। कहा जाता है कि कांच के बर्तन या सामान खरीदने से घर में लड़ाई झगड़े होने लगते हैं। किसी को भी मंगलवार के दिन कांच का कोई सामान गिफ्ट में भी नहीं देना चाहिए, ऐसा करने से भी व्यर्थ का धन नष्ट होने लगता है। श्रृंगार का सामान। मान्यता है कि मंगलवार के दिन कोई भी नया सामान घर में न लाएं। खासतौर पर विवाहित स्त्रियों को श्रृंगार का सामान इस दिन नहीं खरीदना चाहिए। कहा जाता है कि इस दिन नया सामान खरीदने से धन व्यर्थ के कामों में नष्ट होता है। इस दिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाया जाता है, इसलिए सिंदूर या अन्य कोई श्रृंगार का सामान नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन प्रभावित होता है और पति पत्नी के बीच लड़ाइयाँ होने लगती हैं। दूध की मिठाई। कहा जाता है कि मंगलवार के दिन दूध से बनी मिठाइयाँ जैसे बर्फी, कलाकंद, रबड़ी आदि चीज़ें खरीदने से घर में अशांति आती है और धन की हानि होती है। दूध को चंद्रमा का कारक माना जाता है और चंद्रमा व मंगल एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए मंगलवार को न ही दूध से बनी मिठाइयों का प्रयोग करें और न ही इन चीज़ों को किसी को दान में दें। हनुमान जी को भोग के रूप में दूध की मिठाइयाँ नहीं अर्पित करनी चाहिए। मांस मदिरा। मंगलवार का दिन हनुमान जी का दिन होता है और इस दिन मांस मदिरा का सेवन पूरी तरह वर्जित माना जाता है। यही नहीं, इस दिन मांस मदिरा खरीदना भी वर्जित माना जाता है। जो व्यक्ति इस दिन मांस मदिरा का सेवन करता है या खरीदता है उसे धनहानि का सामना करना पड़ता है। यही नहीं, ऐसे घर में बीमारियां भी आती हैं। यहाँ तक कि इस दिन प्याज लहसुन खरीदने से भी बचना चाहिए। लौंग के चमत्कारी टोटके जिनको कर लेने से सारे संकट होंगे दूर। लौंग के टोटके से राहु केतु का बुरा प्रभाव कम किया जा सकता है। कुंडली में राहु केतु दोष है तो आपको हर शनिवार को लौंग का दान करना चाहिए। इसके अलावा आप शिवलिंग पर भी लौंग अर्पित कर सकते हैं। 40 दिनों तक लगातार ऐसा करने से सारे बुरे प्रभाव खत्म होते हैं और घर में खुशहाली आती है। किसी जरूरी काम से बाहर जा रहे हैं तो घर से बाहर निकलते वक्त मुंह में दो लौंग रखकर निकलें और कार्यस्थल पर लौंग के कुछ अवशेष मुंह से फेंक दें। अपने इष्टदेव का ध्यान करते हुए उस कार्य में सफलता के लिए प्रार्थना करें।
ऐसा करने से आपको उस कार्य में सफलता मिल सकती है। लाख मेहनत के बाद भी आपका कोई काम पूरा नहीं होता है या फिर आपको सफलता नहीं मिलती है तो मंगलवार के दिन हनुमान जी की मूर्ति के सामने चमेली के तेल का दीपक जलाएं। इस दीपक में दो लौंग डाल दें और इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ और आरती करें। ऐसा लगातार 21 मंगलवार तक करने से आपको मेहनत का फल मिलेगा। उम्मीद करता हूँ मित्रों आपको मेरी यह वीडियो पसंद जरूर आई होगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।